नमस्कार, हिंदी आचार्य चैनल पर आपका स्वागत है। आज एक और कहानी सुनेंगे प्रेमचंद जी की, तो चलिए शुरू करते हैं। अलग्योझा। भोला महतो ने पहली स्त्री के मर जाने के बाद दूसरी सगाई की तो उसके लड़के रघु के लिए बुरे दिन आ गए। रघु की उम्र उस समय केवल दस वर्ष की थी। चैन से गांव में गुल्ली डंडा खेलता फिरता था। माँ के आते ही चक्की में जुतना पड़ा। पन्ना रूपवती स्त्री थी और रूप और गर्व में चोली दामन का नाता है। वह अपने हाथों से कोई काम ना करती। गोबर रघु निकालता, बैलों को पानी रघु देता, रघु ही जूठे बर्तन मांजता। भोला की आंखें कुछ ऐसी फिरी कि उसे अब रघु में बुराइयां ही बुराइयां नजर आती। पन्ना की बातों को वह प्राचीन मर्यादा अनुसार आंखें बंद करके मान लेता था। रघु की शिकायतों की जरा परवाह ना करता। नतीजा यह हुआ कि रघु ने शिकायत करना ही छोड़ दिया। किसके सामने रोए? बाप ही नहीं, सारा गांव उसका दुश्मन था। बड़ा जिद्दी लड़का है, पन्ना को तो कुछ समझता ही नहीं। बेचारी उसका दुलार करती है, खिलाती पिलाती है, यही उसका फल है। दूसरी औरत होती तो निबाह ना होता। वह तो कहो कि पन्ना इतनी सीधी सादी है कि निबाह होता जाता है। सबल की शिकायतें सब सुनते हैं, निर्बल की फरियाद कोई नहीं सुनता। रघु का हृदय माँ की ओर से दिन दिन फटता जाता था। यहाँ तक कि आठ साल गुजर गए और एक दिन भोला के नाम भी मृत्यु का संदेश आ पहुंचा। पन्ना के चार बच्चे थे, तीन बेटे और एक बेटी। इतना बड़ा खर्च और कमाने वाला कोई नहीं। रघु अब क्यों बात पूछने लगा? यह मानी हुई बात थी। अपनी स्त्री लाएगा और अलग रहेगा। स्त्री आकर और भी आग लगाएगी। पन्ना को चारों ओर अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देता था। पर कुछ भी हो, वह रघु की आश्रयत बनकर घर में रहेगी और जिस घर में उसने राज किया उसमें अब लौंडी ना बनेगी। जिस दिन लौंडे को अप, जिस लौंडे को अपना गुलाम समझा उसका मुंह ना ताकेगी। वह सुंदर थी, अवस्था भी ऐसी कुछ ज्यादा भी ना थी, जवानी अपनी पूरी बहार पर थी। क्या वह कोई दूसरा घर नहीं कर सकती? यही होगा ना कि लोग हंसेंगे। भला से उसकी बिरादरी में क्या ऐसा होता नहीं? ब्राह्मण ठाकुर थोड़ी ही थी कि नाक कट जाएगी। वह तो संसार को दिखाकर दूसरा घर कर सकती है, फिर वह रघु की दबैल बनकर क्यों रहे? भोला को मरे एक महीना गुजर चुका था। संध्या हो गई थी। पन्ना इसी चिंता में पड़ रही थी कि सहसा उसे ख्याल आया कि लड़के घर में नहीं है। यह बैलों के लौटने की बेला है, कहीं कोई लड़का उनके नीचे ना आ जाए। अब द्वार पर कौन है जो उसकी देखभाल करेगा? रघु को मेरे लड़के फूटी आंखों नहीं भाते, कभी हंसकर नहीं बोलता। घर से बाहर निकली तो देखा रघु सामने झोंपड़े में बैठा ऊख की गंडेरियां बना रहा है। लड़के उसे घेरे खड़े हैं और छोटी लड़की उसकी गर्दन में हाथ डाले उसकी पीठ पर सवार होने की चेष्टा कर रही है। पन्ना को अपनी आंखों पर विश्वास ना आया। आज तो यह नई बात है, शायद दुनिया को दिखाता है कि मैं अपने भाइयों को कितना चाहता हूँ और मन में छुरी रखी हुई है। घात मिले तो जान ही ले ले। काला सांप है, काला सांप, कठोर स्वर में बोली।
तुम सबके सब यहाँ क्या करते हो? घर में आओ, सांझ की बेला है, गेरू आते होंगे। रघु ने विनीत नेत्रों से देखकर कहा, मैं तो हूं ही काकी, किस डर डर किस बात का है? बड़ा लड़का केदार बोला, काकी रघु दादा ने हमारे लिए दो गाड़ियां बना दी हैं, यह देख, एक पर हम और छुन्नू बैठेंगे, दूसरी ओर लक्ष्मण और झुनिया बैठेंगे, दादा दोनों गाड़ियां खींचेंगे। यह कहकर वह एक कोने से दूसरे कोने में छोटी छोटी गाड़ियां निकाल लाया। चार चार पहिए लगे थे, बैठने के लिए तख्ते और रोक के लिए दोनों तरफ बाजू थे। पन्ना ने आश्चर्य से पूछा, ये गाड़ियां किसने बनाई? केदार ने चिढ़कर कहा, रघु दादा ने बनाई है, और किसने? भगत के घर से बसूला और रुखानी मांग लाए और चटपट बना दी। खूब दौड़ती हैं काकी, बैठ खुन्नू मैं खींचूं। खुन्नू गाड़ी में बैठ गया। केदार खींचने लगा। चरचर शोर हुआ, मानो गाड़ी भी इस खेल में लड़कों के साथ शरीक है। लक्ष्मण ने दूसरी गाड़ी में बैठकर कहा, दादा खींचो। रघु ने झुनिया को भी गाड़ी में बिठा दिया और गाड़ी खींचता हुआ दौड़ा। तीनों लड़के तालियां बजाने लगे। पन्ना चकित नेत्रों से यह दृश्य देख रही थी और सोच रही थी कि यह वही रघु है या कोई और। थोड़ी देर बाद दोनों गाड़ियां लौटी। लड़के घर में जाकर इस यान यात्रा का अनुभव बयान करने लगे। कितने खुश थे सब, मानो हवाई जहाज में बैठकर आए हो। कुन्नू ने कहा, काकी सब पेड़ दौड़ रहे थे। लक्ष्मण, और बच्चियां कैसे भागी, सबकी सब दौड़ी। केदार, काकी रघु दादा दोनों गाड़ियां एक साथ खींच ले जाते हैं। चुनिया जुनिया सबसे छोटी थी, उसकी व्यंजना शक्ति उछल कूद और नेत्रों तक परिमित थी। तालियां बजा बजा कर नाच रही थी। खुन्नू, अब हमारे घर गाय भी आ जाएगी काकी, रघु दादा ने गिरधारी से कहा है कि हमें गाय ला दो। गिरधारी बोला, कल लाऊंगा। केदार, तीन सेर दूध देती है काकी, खूब दूध पियेंगे। इतने में रघु भी अंदर आया। पन्ना ने अवहेलना की दृष्टि से देखकर पूछा, क्यों रघु, तुमने गिरधारी से कोई गाय मांगी है? रघु ने क्षमा प्रार्थना के भाव से कहा, हाँ मांगी तो है, कल लाएगा। पन्ना, रुपए किसके घर से आएंगे यह भी सोचा है? रघु, सब सोच लिया है काकी, यह मेरी मुहर नहीं है, इसके पच्चीस रुपए मिल रहे हैं, पांच रुपए बचिया के मुजाक दे दूंगा, बस गाय अपनी हो जाएगी। पन्ना सन्नाटे में आ गई। अब उसका अविश्वासी मन भी रघु के प्रेम और सज्जनता को अस्वीकार न कर सका। बोली, मुहर क्यों बेचे देते हो, गाय की अभी कौन जल्दी है, हाथ में पैसे हो जाएं तो ले लेना, सूना सूना गला अच्छा न लगेगा, इतने दिनों गाय नहीं रही तो क्या लड़के जिए नहीं। रघु दार्शनिक भाव से बोला, बच्चों के खाने पीने के यही दिन है काकी, इस उम्र में ना खाया तो फिर क्या खाएंगे। मुहर पहनना मुझे अच्छा मालूम भी नहीं होता, लोग समझते होंगे कि बाप तो गया, इसे मुहर पहनने की सूझी है। बोला, मैं तो गाय की चिंता में ही चल बसे, न रुपए आए और ना गाय मिली, मजबूर थे। रघु ने यह समस्या कितनी सुगमता से हल कर दी। आज जीवन में पहली बार पन्ना को रघु पर विश्वास आया। बोली, जब गहना ही बेचना है तो अपनी मोहर क्यों बेचोगे, मेरी हंसली ले लो ना। रघु, नहीं काकी, वह तुम्हारे गले में ही अच्छी लगती है, मर्दों का क्या मोहर पहने या ना पहने। पन्ना, चल मैं बूढ़ी हुई, अब हंसली पहनकर क्या करना है, तू अभी लड़का है, तेरा गला अच्छा ना लगेगा। रघु मुस्कुराकर बोला, तुम अभी कैसे बूढ़ी हो गई, गांव में है कौन तुम्हारे बराबर। रघु की सरल आलोचना ने पन्ना को लज्जित कर दिया। उसके रूखे मुरझाए मुख पर प्रसन्नता की लाली दौड़ गई।
पांच साल गुजर गए। रघु का सा मेहनती, ईमानदार, बात का धनी किसान दूसरा गांव में ना था। पन्ना के इच्छा के बिना वह कोई काम भी ना करता था। उसकी उम्र अब तेईस साल की हो गई थी। पन्ना बार बार कहती, भैया बहू को विदा कर लाओ, कब तक नह में पड़ी रहेगी, सब लोग मुझे को बदनाम करते हैं कि यही बहू को आने नहीं देती। मगर रघु टाल देता था, कहता था अभी जल्दी क्या है। उसे अपनी स्त्री के रंग ढंग का कुछ परिचय दूसरों से मिल चुका था। ऐसी औरत को घर में लाकर वह अपनी शांति में बाधा नहीं डालना चाहता था। आखिर एक दिन पन्ना ने जिद करके कहा, तो तुम न लाओगे? कह दिया कि अभी कोई जल्दी नहीं, तुम्हारे लिए जल्दी ना होगी, मेरे लिए तो जल्दी है। मैं आज आदमी भेजती हूँ, पछताओगी काकी, उसका मिजाज अच्छा नहीं है। तुम्हारी बला से जब मैं उससे बोलूंगी ही नहीं तो क्या हवा से लड़ेगी? रोटियां तो बना लेगी, मुझे भीतर बाहर का सारा काम नहीं होता। मैं आज बुला ही लेती हूँ, बुलाना चाहती हो बुला लो, मगर फिर ये ना कहना कि यह मेहरिया को ठीक नहीं करता, उसका गुलाम हो गया। ना कहूंगी, जाकर दो साड़ियां और मिठाई ले आ। तीसरे दिन मुलिया मौके से आ गई। दरवाजे पर नगाड़े बजे, शहनाइयों की मधुर ध्वनि आकाश में गूंजने लगी। मुंह दिखावे की रस्म अदा हुई और इस मरुभूमि में निर्मल जलधारा की दिखाई दी। गेहुआ रंग था, बड़ी बड़ी नोकीले पलकें, कपोलों पर हल्की सुर्खी और आंखों में प्रबल आकर्षण। रघु उसे देखते ही मंत्रमुग्ध हो गया। प्रातः काल का घड़ा लेकर जब वह चलती तब उसका गेहुआ रंग प्रभात की सुनहरी किरणों से कुंदन हो जाता, मानो उषा उसने अपनी सारी उषा ने अपनी सारी सुगंध, सारा विकास और उन्माद उसके अंदर ही मुस्कुराता चला जाता हो। मुलिया मैके से ही जली भुनी आई थी। मेरा शौहर छाती फाड़कर काम करे और पन्ना रानी बनी बैठी रहे, उसके लड़के रईसजादे बने घूमे, मुलिया को यह बर्दाश्त ना होगा। वह किसी की गुलामी ना करेगी। अपने लड़के तो अपने होते ही नहीं, भाई के किसके होते हैं? जब तक पर नहीं निकले रघु को घेरे हुए हैं, जो ही जरा सियाने हुए पर पर झाड़ कर निकाल निकल जाएंगे, बात भी ना पूछेंगे। एक दिन उसने रघु से कहा, तुम्हें इस तरह गुलामी करनी हो तो करो, मुझसे ना होगी। रघु, तो फिर क्या करूं, तू ही बता, लड़के तो अभी घर का काम करने लायक भी नहीं है। मुलिया, लड़के रावत के हैं, कुछ तुम्हारे नहीं हैं। यही पन्ना है जो तुम्हें दाने दाने को तरसाती थी। सब सुन चुकी हूँ, मैं लौंडी बनकर ना रहूंगी। रुपए पैसे का मुझे हिसाब नहीं मिलता, न जाने तुम क्या लाते हो और वह क्या करती है। तुम समझते हो रुपए घर में ही तो हैं, मगर देख लेना तुम्हें जो एक फूटी कौड़ी भी मिले। रघु, रुपए पैसे तेरे हाथ में देने लगूं तो दुनिया क्या कहेगी, यह तो सोच। मुलिया, दुनिया जो चाहे कहे, दुनिया के हाथों में बिकी नहीं हूँ, देख लेना भांड लीप कर हाथ काला ही रहेगा। फिर तुम अपने भाइयों के लिए मरो, मैं क्यों मरूं? रघु ने कुछ जवाब न दिया। उसे जिस बात का भय था वह इतनी जल्द सिर आ पड़ी। अब अगर उसने बहुत कुछ तथ्थो थम्बो किया तो साल छह महीने और काम चलेगा, बस आगे यूं डोंगा चलता नजर नहीं आता। बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। एक दिन पन्ना ने महुए का सुखावन डाला। बरसात शुरू हो गई थी। बखार में अनाज गीला हो रहा था। मुलिया से बोली, बहू जरा देखती रहना, मैं तालाब से नहा आऊं। मुलिया ने लापरवाही से कहा, मुझे नींद आ रही है, तुम बैठकर देखो।
एक दिन ना नहाओगी तो क्या होगा? पन्ना ने साड़ी उतार कर रख दी, नहाने न गई। मुलिया का वार खाली गया। कई दिन बाद एक शाम को पन्ना धान रोप कर लौटी। अंधेरा हो गया था। दिन भर की भूखी थी, आशा थी बहू ने रोटी बनाकर रखी होगी, मगर देखा तो यहाँ चूल्हा ठंडा पड़ा हुआ था और बच्चे मारे भूखे तड़प रहे थे। मुलिया ने आहिस्ता से पूछा, आज अभी चूल्हा नहीं जला? केदार ने कहा, आज दोपहर को भी चूल्हा नहीं जला काकी, भाभी ने कुछ बनाया ही नहीं। पन्ना, तो तुम लोगों ने खाया क्या? केदार, कुछ नहीं, रात की रोटियां थी, खुन्नू और लक्ष्मण ने खाई, मैंने सत्तू खा लिया। पन्ना, और बहू? केदार, वह पड़ी सो रही है, उसने कुछ नहीं खाया। पन्ना ने उसी वक्त चूल्हा जलाया और खाना बनाने बैठ गई। आटा गूंथती थी और रोती थी, क्या नसीब है, दिन भर खेत में जली, घर आई तो चूल्हे के सामने जलना पड़ा। केदार का चौदहवां साल था। भाभी के रंगदंग देखकर सारी स्थिति समझ रहा था। बोला, काकी भाभी अब तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। पन्ना ने चौंक कर पूछा, क्या कुछ कहती थी? केदार, नहीं कुछ कहती नहीं थी, मगर उसके मन में यही बात है। फिर तुम क्यों उसे छोड़ नहीं देती, जैसे चाहे रहे, हमारा भी भगवान है। पन्ना ने दांतों में जीभ दबाकर कहा, चुप, मेरे सामने ऐसी बात भूलकर भी मत कहना। रघु तुम्हारा भाई नहीं, तुम्हारा बाप है। मुलिया से कभी बोलोगे तो समझ लेना मैं जहर खा लूंगी। दशहरे का त्योहार आया। इस गांव से कोस भर एक पूर्वे में मेला लगता था। गांव के सब लड़के मेला देखने चले। पन्ना भी लड़कों के साथ चलने को तैयार हुई, मगर पैसे कहाँ से आए? कुंजी तो मुलिया के पास थी। रघु ने आकर मुलिया से कहा, लड़के मेले जा रहे हैं, सबों को दो दो पैसे दे दो। मुलिया ने त्योरियां चढ़ाकर कहा, पैसे घर में नहीं है। रघु, अभी तो तिलहन बेचा था बेचा था, क्या इतनी जल्दी पैसे उठ गए? हाँ उठ गए। रघु, कहाँ उठ गए? जरा सुनो, आज त्योहार के दिन लड़का मेला देखने ना जाएंगे। मुलिया, अपनी काकी से कहो पैसे निकालें, गाड़ कर क्या करेगी? खूंटी पर कुंजी हाथ पकड़ लिया और बोली, कुंजी मुझे दे दो, नहीं तो ठीक नहीं होगा। खाने पहनने को भी चाहिए, कागज किताब को भी चाहिए, उस पर मेला देखने को भी चाहिए। हमारी कमाई इसलिए नहीं है कि दूसरे खाएं और मूछों पर ताव दें। पन्ना ने रघु से कहा, भैया पैसे क्या होंगे, लड़के मे, मेला देखने ना जाएंगे। रघु ने झिड़क कर कहा, मेला देखने क्यों ना जाएंगे, सारा गांव जा रहा है, हमारे लड़के ना जाएंगे। यह कहकर रघु ने अपना हाथ छुड़ा लिया और पैसे निकालकर लड़कों को दे दिए। मगर कुंजी जब मुलिया को देने लगा तब उसने उसे आंगन में फेंक दिया और मुंह लपेट कर लेट गई। लड़का लड़के मेला देखने ना गए। इसके बाद भी दो दिन गुजर गए। मुलिया ने ना कुछ खाया और पन्ना भी भूखी रही। रघु कभी इसे मानता, कभी उसे मनाता, पर कभी उसे, पर वह ना उठती ना वह। आखिर रघु ने हैरान होकर मुलिया से पूछा, कुछ मुंह से तो कह, चाहती क्या है? मुलिया ने धरती को संबोधित करके कहा, मैं कुछ नहीं चाहती, मुझे मेरे घर पहुंचा दो। रघु, अच्छा उठ, बना खा, पहुंचा दूंगा। मुलिया ने रघु की ओर आंखें उठाई। रघु उसकी सूरत देखकर डर गया। वह माधुर्य, वह मोहकता, वह लावण्य गायब हो गया था। दांत निकल आए थे, आंखें फट गई थी और नथुने फड़क रहे थे। अंगारे किसी लाल आंखें आंखों से देखकर बोली, अच्छा तो काकी ने तुम्हें यह सलाह दी है, यह मंत्र पढ़ाया है, तो क्या मैं ऐसे कच्ची नहीं हूँ? तुम दोनों की छाती पर मूंग दलूंगी, हो किस फेर में? रघु, अच्छा तो मूंग ही दल लेना, कुछ खा पी लेगी तभी तो मूंग दल सकेगी। मुलिया, अब तो तभी मैं मुंह में पानी डालूंगी जब घर अलग हो जाए। बहुत झेल चुकी, अब नहीं झेला जाता। रघु सन्नाटे में आ गया। एक दिन उसने मुंह से आवाज ही नहीं निकाली। अलग होने की उसने स्वप्न में भी कल्पना ना की थी। उसने गांव में दो चार परिवारों को अलग होते देखा था और वह खूब जानता था कि रोटी के साथ लोगों के हृदय भी अलग हो जाते हैं, अपने हमेशा के लिए गैर हो जाते हैं, फिर उनमें वही नाता रह जाता है जो गांव के दूसरे आदमियों में। रघु के मन में ठान लिया था कि इस विपत्ति को घर में आने न दूंगा, मगर होनहार के सामने एक ना चली। आह, मेरे मुंह में कालिख लगेगी, दुनिया यही कहेगी कि बाप के मर जाने के दस साल बाद भी निबाह ना हो सका। फिर किससे अलग हो जाऊं, जिसकी गोद, जिसने गोद में खिलाया, जिनको जिस बच्चों की तरह पाला, जिनके लिए अलग अलग कष्ट झेले, उन्हीं से अलग हो जाऊं, अपने प्यारों को घर से बाहर निकाल दूं। उन, उसका गला फंस गया। कांपते हुए स्वर में बोला, तू क्या चाहती है कि मैं अपने भाइयों से अलग हो जाऊं? भला सोच तो, कहीं मुंह दिखाने लायक रहूंगा। मुलिया, तो मेरा इन लोगों के साथ निबाह ना होगा। रघु, तो तू अलग हो जा, मुझे क्यों अपने साथ घसीटती है? मुलिया, तो मुझे क्या तुम्हारे घर में मिठाई मिलती है? मेरे लिए क्या संसार में जगह नहीं? रघु, तेरी जैसी मर्जी, जहां चाहे रह, मैं अपने घर वालों से अलग नहीं हो सकता। जिस दिन इस घर में दो चूल्हे जलेंगे उस दिन मेरे कलेजे के दो टुकड़े हो जाएंगे। मैं यह चोट नहीं सह सकता। तुझे जो तकलीफ हो वह मैं दूर कर सकता हूँ। माल असबाब की मालकिन तू है ही, अनाज पानी तेरे हाथ है। अब रह क्या गया है? अगर कुछ काम धंधा नहीं करना चाहती मत कर। भगवान ने तुझे समाई दी होती तो मुझे तिनका तक उठा, तुझे उठाने ना देता। तेरे यह सुकुमार हाथ मेहनत मजदूरी करने के लिए बनाए नहीं गए, मगर क्या करूं, अपना कुछ बस नहीं। फिर भी अगर तेरा जी चाहे काम करने को नहीं करता तो मत कर, मगर मुझसे अलग होने को ना कह, मैं तेरे पैरों पड़ता हूँ। मुलिया ने सिर से आंचल खिसकाया और जरा समीप आकर बोली, मैं काम करने से नहीं डरती, ना बैठे बैठे खाना चाहती हूँ, मगर मुझसे किसी की धौंस नहीं सही जाती। तुम्हारी ही काकी घर के घर का कामकाज करती है तो अपने लिए करती है, अपने बाल बच्चों के लिए करती है, मुझ पर कोई एहसान नहीं करती। फिर मुझ पर धौंस क्यों जमाती है? उन्हें अपने बच्चे प्यारे होंगे, मुझे तो तुम्हारा आसरा है। मैं अपनी आंखों से यह नहीं देख सकती कि सारा घर तो चैन करे, जरा जरा से बच्चे दूध पिए और जिसके बलबूते पर गृहस्थी बनी हुई है वह मट्ठे को तरसे, कोई उसे पूछने वाला ना हो। जरा अपना मुंह तो देखो कैसी सूरत निकल आई है। औरों के तो चार बरस में पट्ठे तैयार हो जाएंगे, तुम तो दस साल में खाट में पड़ जाओगे। बैठ जाओ, खड़े क्यों हो? क्या मारकर भागोगे? मैं तुम्हें जबरदस्ती ना बांध लूंगी, या मालकिन का हुक्म नहीं है। सच कहूं तुम बड़े कटकलेजी हो। मैं जानती ऐसे निर्मोहिए से पाला पड़ेगा तो इस घर में भूल के ना आती, आती भी तो मन ना लगाती, मगर अब मन तुमसे लग गया। घर भी जाऊं तो मन यही रहेगा। तुम जो चाहो मेरी बात तक नहीं पूछते। मुलिया की ये रसीली बातें रघु पर कोई असर न डाल सकी। वह उसी रुखाई से बोला, मुलिया मुझसे न होगा। अलग होने का ध्यान करते ही मेरा मन न जाने कैसा हो जाता है। यह चोट मुझसे न सही जाएगी। मुलिया ने परिहास करके कहा, तो चूड़ियां पहनकर अंदर बैठो ना, लाओ मैं मूछें लगा लूं। मैं तो समझती थी कि तुम में कुछ कलबल है, अब देखती हूँ तुम तो निरे मिट्टी के लौंदे हो। पन्ना दालान में जाकर दोनों की बातचीत सुन रही थी। अब उससे ना रहा गया। सामने आकर रघु से बोली, जब वह अलग होने पर तुली हुई है फिर तुम क्यों जबरदस्ती मिलाए रखना चाहते हो? तुम उसे लेकर रहो, हमारे भगवान ने निबाह कर दिया तो अब अब क्या डर? अब तो भगवान की दया से तीनों लड़के सयाने हो गए हैं, अब चिंता की कोई बात नहीं। रघु ने आंसू भरी आंखों से पन्ना को देखकर कहा, काकी तू भी पागल हो गई है क्या? जानती नहीं दो रोटियां होते ही दो मन हो जाते हैं। पन्ना, जब वह मानती ही नहीं तब तुम क्या करोगे? भगवान की मर्जी होगी तो क्या कोई क्या कर सकता है? प्रारब्ध में जितने दिन साथ रहना लिखा था उतने दिन रहे, अब उसकी यही मर्जी है तो यही सही। तुमने मेरे बाल बच्चों के लिए जो कुछ किया वह भूल नहीं सकती। तुमने इनके सिर हाथ न रखा होता तो आज न जाने इनकी क्या गति होती, न जाने किसके द्वार पर ठोकरे खाते होते, न जाने कहाँ कहाँ भीख मांगते फिरते। तुम्हारा जस मरते दम तक गाऊंगी। अगर मेरी खाल तुम्हारे जूते बनाने के काम आए तो मैं खुशी से दे दूं, चाहे तुमसे अलग हो जाऊं, पर जिस घड़ी पुकारोगे कुत्ते की तरह दौड़ी आऊंगी। यह भूल कर भी मत सोचना कि मैं तुमसे अलग होकर मैं तुम्हारा बुरा चेतूंगी। जिस दिन तुम्हारा अनभल मेरे घर मन में आएगा उसी दिन विष खाकर मर जाऊंगी। भगवान करे तुम दूधो नहाओ पूतों फलो, मरते दम तक यही आशीष मेरे रोए रोए से निकलती रहेगी। और अगर लड़के भी अपने बाप के हैं तो मरते दम तक तुम्हारा पोस मानेंगे। यह कहकर पन्ना रोती हुई वहां से चली गई। रघु वहीं मूर्ति की तरह बैठा रहा। आसमान की ओर टकटकी लगी थी और आंखों से आंसू बह रहे थे। पन्ना की बातें सुनकर मुलिया समझ गई कि वे अपने पौ बारह हैं। चटपट उठी, घर में झाड़ू लगाई, चूल्हा जलाया और कुएं से पानी लाने चली। उसकी टेक पूरी हो गई थी। गांव में स्त्रियों के दो दल होते हैं, एक बहुओं का, दूसरा सासों का। बहुएं सलाह और सहानुभूति के लिए अपने दल में जाती हैं, सासें अपने दल में। दोनों की पंचायतें अलग होती हैं। मुलिया को कुएं पर दो तीन बहुएं मिल गई। एक से पूछा, आज तो तुम्हारी बुढ़िया बहुत रोध हो रही थी। मुलिया ने विजय से के गर्व से कहा, इतने दिनों से घर की मालकिन बनी हुई है, राजपाट छोड़ते किसे अच्छा लगता है? बहन, मैं उनका बुरा नहीं चाहती, लेकिन एक आदमी की कमाई में कहाँ तक बरकत होगी? मेरे भी तो यही खाने पीने ओढ़ने के दिन हैं। अभी उनके पीछे मरो, फिर बाल बच्चे हो जाएं, उनके पीछे मरो, सारी जिंदगी रोते ही कट जाएगी। एक बहू बुढ़िया यही चाहती है कि यह जन्म भर की लौंडी बनी रहे, मोटा झोटा खाएं और पड़ी रहें। दूसरी बहू, किस भरोसे पर कोई मरे? अपने लड़के तो कोई बात पूछे, पराए लड़कों का क्या भरोसा? कल इनके हाथ पैर हो जाएंगे, फिर कौन पूछता है? अपनी अपनी मेहरियों का मुंह देखेंगे। पहले से ही फटा फटकार देना अच्छा है, फिर तो कोई कलंक ना होगा। मुलिया पानी लेकर गई, खाना बनाया और रघु से बोली, जाओ नहा आओ, रोटी तैयार है। रघु ने मानो सुना ही नहीं, सिर पर हाथ रखकर द्वार की तरफ ताकता रहा। मुलिया, क्या कहती हूँ, कुछ सुनाई देता है? रोटी तैयार है, जाओ नहा आओ। रघु, सुन तो रहा हूँ, क्या बहरा हूँ? रोटी तैयार है तो जाकर खा ले, मुझे भूख नहीं है। मुलिया ने फिर नहीं कहा, जाकर चूल्हा बुझा दिया, रोटियां उठाकर छींके पर रख दी और मुंह ढककर लेट रही। जरा देर में पन्ना आकर बोली, खाना तैयार है, नहा धोकर खा लो, बहू भी भूखी होगी। रघु ने झुंझलाकर कहा, काकी तू घर में रहने देगी कि मुंह में कालिक लगाकर कहीं निकल जाऊं? खाना तो खाना ही है, आज ना खाऊंगा कल खाऊंगा, लेकिन अभी मुझसे ना खाया जाएगा। केदार क्या अभी मदरसे से नहीं आया? पन्ना, अभी तो नहीं आया, आता ही होगा। पन्ना समझ गई कि जब तक वह खाना बनाकर लड़कों को ना खिलाएगी, खुद ना खाएगी, रघु ना खाएगा। इतना ही नहीं, उसे रघु से लड़ाई करनी पड़ेगी, उसे जलीकटी सुनानी पड़ेगी, उसे यह दिखाना पड़ेगा कि मैं उससे अलग होना चाहती हूँ, नहीं तो उसे इसी चिंता में वह घुल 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 कर प्राण दे देगा। यह सोचकर इतने में केदार और खुन्नू मदरसे से आ गए। पन्ना ने कहा, आओ बेटा खा लो, रोटी तैयार है। केदार ने पूछा, भैया को भी बुला लूँ ना? पन्ना, तुम आकर खा लो, उसकी रोटी बहू ने अलग बनाई है। खुन्नू, जाकर भैया से पूछना आओ। पन्ना, जब उनका जी चाहेगा खाएंगे, तू बैठकर खा, तुझे इन बातों से क्या मतलब, जिसका जी चाहेगा खाएगा, जिसका जी चाहेगा ना चाहेगा ना खाएगा। और वह उसकी बीवी अलग रहने पर तुले हैं तो कौन मनाए। केदार, तो क्यों अम्मा जी, क्या हम अलग घर में रहेंगे? पन्ना, उनका जी चाहे एक घर में रहे, जी चाहे आंगन में दीवार डाल लें। खुन्नू ने दरवाजे पर आकर झांका तो सामने फूस की झोपड़ी थी, वही खाट पर पड़ा रघु नारियल पी रहा था। खुन्नू, भैया तो अभी नारियल लिए बैठे हैं। पन्ना, जब जी चाहेगा खाएंगे। केदार, भैया को भैया ने भाभी को डांटा नहीं? मुलिया अपनी कोठरी में पड़ी सुन रही थी, बाहर आकर बोली, भैया ने तो नहीं डांटा, अब तुम आकर डांटो। केदार के चेहरे का रंग उड़ गया, फिर जबान न खोली। तीनों लड़कों ने खाना खाया और बाहर निकले। लू चलने लगी थी। आम के बाग में गांव के लड़के लड़कियां हवा से गिरे हुए आम चुन रहे थे। केदार ने कहा, आज हम भी आम चुनने चले, खूब आम गिर रहे हैं। खुन्नू, दादा जो बैठे हैं। लक्ष्मण, मैं न जाऊंगा, दादा घुड़केंगे। केदार, वह तो अब अलग हो गए। लक्ष्मण, तो अब हमको कोई मारेगा तब भी दादा ना बोलेंगे। केदार, वाह, तब क्यों ना बोलेंगे। रघु ने तीनों लड़कों को दरवाजे पर खड़े देखा पर कुछ बोला नहीं। पहले तो वह घर के बाहर निकलते ही उन्हें डांट बैठता था, पर आज वह मूर्ति के समान निश्चल बैठा रहा। अब लड़कों को कुछ साहस हुआ, कुछ दूर और आगे बढ़े। रघु अब भी ना बोला, कैसे बोले वह सोच रहा था। काकी ने लड़कों को खिला पिला दिया, मुझसे पूछा तक नहीं, क्या उसकी आंखों पर भी पर्दा पड़ गया है? अगर मैंने लड़कों को पुकारा और वह ना आए तो मैं उनको मारपीट तो ना सकूंगा। लू के मारे सब मारे मारे फिरेंगे, कहीं बीमार ना पड़ जाए। उसका दिल महसूस कर रह जाता था, लेकिन मुंह से कुछ कह ना सकता था। लड़कों ने देखा कि यह बिल्कुल नहीं बोलते तो निर्भय होकर चल पड़े। सहसा मुलिया ने आकर कहा, अब तो उठोगे कि अभी अब भी नहीं? जिनके नाम पर फाका कर रहे हो उन्होंने मजे से लड़कों को खिलाया और आप खाया और अब आराम से सो रही हैं। मोर पिया बात ना पूछे, मोर सुहागिन ना, एक बार भी मुंह से ना फूटा कि चलो भैया खा लो। रघु को इस समय मर्मांतक पीड़ा हो रही थी। मुलिया के इन कठोर शब्दों ने घाव पर नमक छिड़क दिया। दुखित नेत्रों से देखकर बोला, तेरी जो मर्जी थी वही तो हुआ, अब जा ढोल बजा। मुलिया, नहीं, तुम्हारे लिए थाली परोसे बैठी है। रघु, मुझे चिढ़ा मत, तेरे पीछे मैं बदनाम हो रहा हूँ। कब तू किसी की होकर नहीं रहना चाहती तो दूसरे को क्या गरज है जो मेरी खुशामद करे। जाकर काकी से पूछ, लड़के आम चुनने गए हैं, उन्हें पकड़ लाऊं। मुलिया अंगूठा दिखाकर बोली, यह जाता है, तुम्हें सौ बार गरज हो, जाकर पूछो। इतने में पन्ना भी भीतर से निकल आई। रघु ने पूछा, लड़के बगीचे में चले गए काकी, लू चल रही है। पन्ना, अब उनका कौन पुछत्तर है, बगीचे में जाए, पेड़ पर चढ़े, पानी में डूबे, मैं अकेले क्या क्या करूं। रघु, जाकर पकड़ लाऊं। पन्ना, जब तुम्हें अपने मन से नहीं जाना है तो फिर मैं जाने को क्यों कहूं? तुम्हें रोकना होता तो रोक ना देते, तुम्हारे सामने ही तो गए होंगे। पन्ना की बात भी पूरी ना हुई थी और रघु नारियल ने को, कोने में रखकर बाग की तरफ चला।
रघु लड़कों को लेकर बाग से लौटा तो देखा मुलिया अभी तक झोंपड़े में खड़ी है। बोला, तू जाकर खा क्यों नहीं लेती? मुझे तो इस बेला भूख नहीं है। मुलिया ऐंठ कर बोली, हाँ भूख क्यों लगेगी, भाइयों ने ना खाया, वह तुम्हारे पेट में पहुंच ही गया होगा। रघु ने दांत पीस कर कहा, मुझे जला मत मुलिया, नहीं तो अच्छा ना होगा। खाना खा कहीं भागा नहीं जाता, एक बेला ना खाऊंगा तो मर ना जाऊंगा। क्या तू समझती है घर में आज कोई बात हो गई है? तूने घर में चूल्हा नहीं जलाया, मेरे कलेजे में आग जलाई है। मुझे घमंड था कि और चाहे कुछ हो जाए पर मेरे घर में फूट का रोग ना आने पाएगा, पर तूने घमंड चूर कर दिया। प्रारब्ध की बात है। मुलिया तिनक कर बोली, सारा मोह छो तुम्ही को है और किसी को है? मैं तो किसी को तुम्हारी बसूरती नहीं देखती। रघु ने ठंडी सांस खींचकर कहा, मुलिया घाव पर नमक ना छिड़क, तेरे ही कारण मेरी पीठ में धूल लग रही है। मुझे इस गृहस्थी का मोह ना होगा तो किसे होगा? मैंने ही तो इसे मर मर कर जोड़ा, जिनको गोद में खिलाया, अब वहीं अब मेरे पट्टीदार होंगे। जिन बच्चों को मैं डांटता था उन्हें आज ऐसी कड़ी आंखों से भी ना देख सकता। मैं उनके भले के लिए भी कोई बात करूं तो दुनिया यही कहेगी कि अपने भाइयों को लूटे लेता है। जा मुझे छोड़ दे, अभी मुझसे कुछ खाया ना जाएगा। मुलिया, मैं कसम रखा दूंगी, नहीं चुपके से चलो। रघु, देख अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है, अपना हट छोड़ दे। मुलिया, हमारा ही लहू पिए जो खाने ना उठे। रघु ने कानों पर हाथ रखकर कहा, यह तूने क्या किया मुलिया? मैं तो उठ ही रहा था, चल खा लूं। नहाने धोने कौन जाए इतनी, लेकिन इतनी कह देता हूँ कि चा, चाहे चार की जगह छह रोटियां खा जाऊं, चाहे तू मुझे घी के मटके में ही डुबो दे, पर यह दाग मेरे दिल से ना मिटेगा। मुलिया, दाग वाग सब मिट जाएगा, पहले सबको ऐसा ही लगता है, देखते नहीं हो उधर कैसी चैन की वंशी बज रही है। वह तो मना ही रही थी कि किसी तरह सब लोग अलग हो जाएं, वह पहले की सी चांदी तो है नहीं जो तुम घर में कुछ आवे सब कुछ गायब, अब क्यों हमारे साथ रहने लगी? रघु ने आहत स्वर में कहा, इसी बात का तो मुझे गम है, काकी से मुझे ऐसी आशा ना थी। रघु खाने बैठा तो कौर विष के घूंट जैसा लगता था, जान पड़ता था रोटियां भूसी की हैं, दाल पानी सी लगती, पानी कंठ के नीचे न उतरता था, दूध की तरफ तो देखा ही नहीं, दो चार ग्रास उठकर खाया और किसी जैसे किसी का श्राद्ध का भोजन हो। रात का भोजन भी उसने इसी तरह किया। भोजन क्या किया, कसम पूरी की। रात भर उसका चित्त उद्विग्न रहा, एक अज्ञात शंका उसके मन पर छाई हुई थी। जैसे भोला महतो द्वार पर बैठा रो रहा हो, वह कई बार चौंक कर उठा, ऐसा जान पड़ा भोला उसकी ओर तिरस्कार की आंखों से देख रहा है। वह दोनों जून भोजन करता था, पर जैसे शत्रु के घर। भोला की शोकमग्न मूर्ति आंखों से न उतरती थी। रात को उसे नींद न आती। वह गांव में निकलता तो इस तरह मुंह चुराए, सिर झुकाए, मानो गौ हत्या की हो। पांच साल गुजर गए। रघु अब दो लड़कों का बाप था। आंगन में दीवार खिंच गई थी, खेतों में मेड़े डाल दी गई थी और बैल बछिए बांध लिए गए थे। केदार की उम्र अब उन्नीस की हो गई थी। उसने पढ़ना छोड़ दिया था और खेती का काम करता था। कुन्नू गाय चराता था, केवल लक्ष्मण अब मदरसे जाता था। पन्ना और मुलिया दोनों एक दूसरे की सूरत से जलती थी। मुलिया के दोनों लड़के बहुधा पन्ना के ही पास रहते। वही उनकी उबटन मलती, वही काजल लगाती, वही गोद में लिए फिरती, मगर मुलिया के मुंह से अनुग्रह का एक भी शब्द न निकलता। न पन्ना ही इसकी इच्छुक थी। वह जो कुछ करती निर्व्याज भाव से करती थी। उसके दो दो लड़के अब कमाऊ हो गए थे। लड़की खाना पका लेती थी, वह खुद ऊपर के कामकाज कर लेती थी। इसके विरुद्ध रघु अब घर में अकेला था। वह भी दुर्बल, अशक्त और जवानी में बूढ़ा। अभी आयु तीस वर्ष से अधिक न थी, लेकिन बाल खिचड़ी हो गए थे, कमर भी झुक चली थी, खांसी ने जीर्ण कर रखा था। देखकर दया आती थी और खेती पसीने की वस्तु है, खेती की जैसी सेवा होनी चाहिए वह उससे ना हो पाती थी। फिर अच्छी फसल कहाँ से आती। कुछ ऋण भी हो गया था। वह चिंता के मारे और भी बुरा हाल होता रहा। चाहिए तो यह था कि अब उसे कुछ आराम मिलता। इतने दिनों के निरंतर परिश्रम के बाद सिर का बोझ कुछ हल्का होता, लेकिन मुलिया उसकी स्वार्थ परायणता और अदूरदर्शिता ने लहराती हुई खेती उजाड़ दी। अगर सब एक साथ रहते तो वह अब तक पेंशन पा जाता। मजे में द्वार पर बैठा हुआ नारियल पीता, भाई काम करते वह सलाह देता, मैं तो बना फिरता। फिर कहीं किसी के झगड़े चुकाता, कहीं साधु संतों की सेवा करता। वह अवसर हाथ से निकल गया। अब तो चिंता भार दिन दिन बढ़ता जाता था। आखिर उसे धीमा धीमा ज्वर रहने लगा। हृदय शूल, चिंता, कड़ा परिश्रम और अभाव का यही पुरस्कार है। पहले कुछ परवाह ना की, समझा आप ही आप अच्छा हो जाएगा, मगर कमजोरी बढ़ने लगी तो दवा की फिक्र हुई। जिसने जो बता दिया खा लिया। डॉक्टर और वैद्यों के पास जाने का सामर्थ्य कहाँ, और सामर्थ्य होता भी तो रुपए खर्च देने के सिवा नतीजा ही क्या था। जीर्ण ज्वर की औषधि आराम और पुष्टिकारक भोजन है। ना वह बसंत मालती का सेवन कर सकता था, ना आराम से बैठकर बलवर्धक भोजन कर सकता था। कमजोरी बढ़ती ही गई। पन्ना को अवसर मिलता तो आकर खुद उसे तसल्ली देती, लेकिन उसके लड़के अब रघु से बात भी ना करते थे। दवा दारू तो क्या करते, उसका और मजाक उड़ाते। भैया समझते थे कि हम लोगों से अलग होकर सोने की ईंट रख लेंगे। भाभी भी समझती थी सोने से लद जाऊंगी। अब देखे कौन पूछता है, सिसक सिसक कर ना मरे तो कह देना। बहुत हाय हाय भी अच्छी नहीं होती। आदमी उतना काम करे जितना हो सके, यह नहीं कि रुपए के लिए जान दे दे। पन्ना कहती, रघु बेचारे का कौन दोष है। केदार कहता, चल मैं खूब समझता हूँ, भैया की जगह मैं होता तो डंडे से बात करता। मजाक थी कि औरत यूं जिद करती। यह सब भैया की चाल थी, सब सधी बधी बात थी। आखिर एक दिन रघु का टिमटिमाता हुआ जीवन का दीपक बुझ गया। मौत ने सारी चिंताओं का अंत कर दिया। अंत समय उसने केदार को बुलाया था, पर केदार ऊख में पानी देता था। डरा कहीं दवा के लिए ना भेज दे, बहाना बना दिया। मुलिया का जीवन अंधकारमय हो गया था। जिस भूमि पर उसने मंसूबों की दीवार खड़ी की थी वह नीचे से खिसक गई थी। जिस खूंटे के बल पर वह उछल रही थी वह उखड़ गया था। गांव वालों ने कहना शुरू किया, ईश्वर ने देखो कैसा तत्काल दंड दिया, बेचारी मारे लाज के अपने दोनों बच्चों को लिए रोया करती। गांव में किसी को मुंह दिखाने का साहस न होता। प्रत्येक प्राणी उसे यह कहता मालूम होता था कि मारे घमंड के धरती पर पांव न रखती थी, आखिर सजा मिल गई कि नहीं। अब इस घर में निर्वाह कैसे होगा, वह किसके सहारे रहेगी।
और किसके बल पर खेती होगी? बेचारा रघु बीमार था, दुर्बल था, पर जब तक जीता रहा अपना काम करता रहा। मारे कमजोरी के कभी सिर पकड़कर बैठ जाता था और जरा दम लेकर हाथ चलाने लगता था। सारी खेती तहस नहस हो रही थी, उसे संभालेगा कौन? अनाज की डांठें खलिहान में पड़ी थी, ऊख अलग सूख रही थी, वह अकेली क्या क्या करेगी? फिर सिंचाई अकेले आदमी का तो काम नहीं, तीन तीन मजदूरों को कहाँ से लाए? गांव में मजदूर थे ही कितने, आदमियों के लिए खींचातानी हो रही थी, क्या करें क्या ना करें। इस तरह तेरह दिन बीत गए। दूसरे ही दिन सवेरे मुलिया ने दोनों बालकों को गोद में उठाया और अनाज मांडने चली। खलिहान में पहुंचकर एक तो एक को तो पेड़ के नीचे घास के नरम बिस्तर पर सुला दिया और दूसरे को वहीं बैठाकर अनाज मांडने लगी। बैलों को हाँकती थी और रोती थी। क्या इसीलिए भगवान ने उसे जन्म दिया था? देखते देखते क्या से क्या हो गया। इन्हीं दिनों पिछले साल भी अनाज मांडा पड़ गया था। वह रघु के लिए लोटे में शरबत और मटर की घुंघी लेकर आई थी। आज कोई उसके आगे है ना पीछे, लेकिन किसी की लौंडी तो नहीं हूँ। उसे अलग होने का अभी पछतावा ना था। एकाएक बच्चे का रोना सुनकर उधर ताका तो बड़ा लड़का उसे चमत्कार कर कह रहा था, भैया चुप रहो चुप रहो। धीरे धीरे उसके मुंह पर हाथ फेरता था और चुप कराने के लिए विकल था। जब बच्चा किसी तरह चुप ना हुआ तो वह खुद उसके पास आकर लेट गया और उसे छाती से लगाकर प्यार करने लगा। मगर जब यह प्रयत्न भी सफल ना हुआ तो वह रोने लगा। उसी समय पन्ना दौड़ी आई और छोटे बालक को गोद में उठाकर प्यार करती हुई बोली, लड़कों को मुझे क्यों ना दे आई बहू? हाय हाय, बेचारा धरती पर पड़ा लोट रहा है। जब मैं मर जाऊं तो जो चाहे करना, अभी तो जीती हूँ। अलग हो जाने से बच्चे तो अलग नहीं हो गए। मुलिया ने कहा, तुम्हें भी तो छुट्टी नहीं थी अम्मा, क्या करती? पन्ना, तो तुझे यहाँ आने की कैसी क्या जल्दी थी? डांट मांड ना जाती, तीन तीन लड़के तो हैं, किसी और दिन किस दिन काम आएंगे। केदार तो कल ही मांडने को कह रहा था, पर मैंने कहा पहले ऊख में पानी दे ले, फिर आज मांडना। मडाई तो दस दिन बाद भी हो सकती है, ऊख की सिंचाई ना हुई तो सूख जाएगी। कल से पानी चढ़ा हुआ है, परसों तक खेत पर आ जाएगा, तब मंडाई हो जाएगी। तुझे विश्वास ना आएगा, जब से भैया मरे हैं केदार को बड़ी चिंता हो गई है। दिन में सौ सौ बार पूछता है, भाभी बहुत रोती तो नहीं है? देख लड़के भूखे तो नहीं? कोई लड़का रोता है, कोई दौड़ा आता है, देख अम्मा क्या हुआ, बच्चा क्यों रोता है? कल रोकर बोला, अम्मा जानता कि भैया इतनी जल्दी चले जाएंगे तो उनकी कुछ सेवा कर लेता, कहाँ जगाए जगाए उठता था, अब देखती हो पहर रात से उठकर काम में लग जाता है। खुन्नू कल कल जरा सा बोला, पहले हाँ हम अपनी ऊख में पानी दे लेंगे, तब भैया की ऊख में देंगे। इस पर केदार ने ऐसा डांटा कि खुन्नू के मुंह से फिर बात ना निकली। बोला, कैसी तुम्हारी कैसी हमारी ऊख, भैया ने जिला न लिया होता तो आज तो मर गए होते या कहीं भीख मांगते होते। आज तुम बड़े ऊख वाले बने हो, यह उन्हीं का पुण्य प्रताप है कि आज भले आदमी बने बैठे हो। परसों रो, रोटी खाने को बुलाने गई तो मड़ैया में बैठा रो रहा था। पूछा क्यों रोता है तो बोला, अम्मा भैया इसी अलग्योझा के दुख में मर गए। नहीं अभी तो उनकी उम्र ही क्या थी, यह उस वक्त ना सूझा, नहीं उससे क्यों बिगाड़ करते। यह कर पन्ना ने मुलिया की ओर संकेत पूर्ण दृष्टि से देखकर कहा, तुम्हें वह अलग ना रहने देगा बहू। कहता है भैया हमारे लिए तो मर गए, पर जब उनके लिए बाल बच्चों के लिए मर जाएंगे।
हम भी उनके बाल बच्चों के लिए मर जाएंगे। मुलिया की आंखों से आंसू जारी थे। पन्ना की बातों में आज सच्ची वेदना, सच्ची सांत्वना, सच्ची चिंता भरी हुई थी। मुलिया का मन कभी उसकी ओर इतना आकर्षित ना हुआ था। जिनसे उसे व्यंग्य और प्रतिकार का भय था, वे इतने दयालु, इतने शुभेच्छु हो गए थे। आज पहली बार उसे अपनी स्वार्थपरता पर लज्जा आई। पहली बार आत्मा ने अलग्योझे को धिक्कारा। इस घटना को हुए पांच साल गुजर गए। पन्ना आज बूढ़ी हो गई है। केदार घर का मालिक है, मुलिया घर की मालकिन है और खुन्नू और लक्ष्मण के विवाह हो चुके हैं, मगर केदार अभी तक कुंवारा है। क्या वह कहता है मैं विवाह ना करूंगा। कई जगह से बातचीत हुई, कई सगाइयां आई, पर उसने हमेशा हामी कभी ना भरी। पन्ना ने कंपे लगाए, जाल फैलाए, पर वह ना फंसा। कहता औरतों से क्या सुख, मेहरिया घर में आई और आदमी का मिजाज बदला, फिर जो कुछ है वह मेहरिया है। माँ बाप भाई बंधु सब पर आए हैं। जब भैया जैसे आदमी का मिजाज बदल गया तो फिर दूसरों की क्या गिनती। दो लड़के भगवान के दिए हैं और क्या चाहिए। बिन ब्याहे किए दो बेटे मिल गए, इससे बढ़कर और क्या होगा। जिसे अपना समझो वह अपना है, जिसे गैर समझो वह गैर है। एक दिन पन्ना ने कहा, तेरा वंश कैसे चलेगा? केदार, मेरा वंश तो चल रहा है, दोनों लड़कों को अपना ही समझता हूँ। पन्ना, समझने ही पर तो है, तू मुलिया को भी अपनी मेहरिया समझता होगा। केदार ने झेपते हुए कहा, तुम तो गाली देती हो अम्मा। पन्ना, गाली कैसी, तेरी भाभी ही तो है। केदार, मेरे जैसे लठ गंवार को वह क्यों पूछने लगी? पन्ना, तो करने को तो कह, मैं उससे जाकर पूछूं। केदार, नहीं मेरी अम्मा, कहीं रोने गाने ना लगे। पन्ना, तेरा मन हो तो मैं बातों बातों में उसकी मन की था लूं। केदार, मैं नहीं जानता, जो चाहे कर। पन्ना केदार के मन की बात को समझ गई। लड़के का दिल मुलिया पर आया हुआ है, पर संकोच और भय के मारे कुछ नहीं कहता। उसी दिन उसने मुलिया से कहा, क्या करूं बहू, मन की लालसा मन में ही रह जाती है। केदार का घर भी बस जाता तो मैं निश्चिंत हो जाती। मुलिया, वह तो करने को कहते ही नहीं। पन्ना कहता है ऐसी औरत मिले जो घर में मेल से रहे तो कर लूं। मुलिया, ऐसी औरत कहाँ मिलेगी, कहीं ढूंढो। पन्ना, मैंने तो ढूंढ लिया है। मुलिया, सच, किस गांव की है? पन्ना, अभी ना बताऊंगी। मैं जानती हूँ कि उससे केदार की सगाई हो जाए तो घर बन जाए और केदार की जिंदगी भी सुफल हो जाए। न जाने लड़की मानेगी या नहीं। मुलिया, मानेगी क्यों नहीं अम्मा, ऐसा सुंदर कमाऊ सुशील वर और कहाँ मिला जाता है। उसे जन्म का कोई साधु महात्मा है, नहीं तो लड़ाई झगड़े से कौन डरता है। कहाँ रहती है, मैं भी जाकर उसे मना लाऊं। पन्ना, तू चाहे तो उसे मना ले, तेरे ही ऊपर है। मुलिया, मैं आज ही चली जाऊंगी अम्मा, उसके पैरों पड़कर मना लाऊंगी। पन्ना, बता दूं वह तू ही है। मुलिया लजाकर बोली, तुम तो अम्मा जी गाली देती हो। पन्ना, गाली कैसी, देवर ही तो है। मुलिया, मुझ जैसी बुढ़िया को वे क्यों पूछेंगे? पन्ना, वह तुझी पर दांत लगाए बैठा है, तेरे सिवा कोई और उसे भाती ही नहीं, डर के मारे कहता नहीं, पर उसके मन की बात मैं जानती हूँ। वैधव्य के शोक से मुरझाया हुआ मुलिया का पीत वदन कमल की भांति अरुण हो उठा। दस वर्षों में उसने जो खोया था वह इसी क्षण में मानो ब्याज के साथ मिल गया। वही लावण्य, वही विकास, वही आकर्षण, वही लोच।